आगास करते हैं अपने रस्ट के नवें और अवराल पंद्रवें सेशन के हम आगास करेंगे और कोशिश तो करेंगे कि वह आज ही खित्म हो जायर मेरा च Prose 먼저 में को दो तो आज हम कवर नकर सकते हैं तो इसी सुरक में पेर सेशन अगला हिस्सा रहीं जाए गया गया तो चेप्टर 3 तक हमने अच्छे खासे तरीके से इसको रिव्यू किया जितनी भी चीज़े थी और लास्ट जो हमारा सेशन था वो था फॉर लूप पे और फिर फंक्शन्स पे और फंक्शन्स के अंदर वैल्यू या परामीटर पास करने और फिर उसे रिटर्न में तो आज हम उन्हीं कंसेप्ट्स के ऊपर चलते हुए जो रस्ट के चैप्टर नमबर 4 है रस्ट के बुक का जो के ओनर्शिप को डिल करता है उसको रिव्यू करेंगे तो चैप्टर नमबर 4 जो है वो है अंडरस्टेंडिंग ओनर्शिप जैसा कि शुरू में हम लोग डिस सी प्लस प्लस और हैसकल पाइथान जो हैं इन दोनों के अपने-पने कुछ फीचर्स हैं कि सी और सी प्लस प्लस जो है वो कंट्रोल वाइस और स्पीड वाइस वो बहुत ज़एदा फास्ट और शार्प थी लेकिन उसके अंदर सेफटी पॉंट आफ व्यू से ना कोई और इसकी वज़ा यह भी हो सकती है कि जाहर है इनको बने वे अब 40-40 साल होगे हैं तो उस जमाने में ऐसाच सेक्यूरिटी का वो डायल्मिया नहीं था जो के आजकल के जमाने में है तो इसकी वज़ा से उस जमाने में उन्होंने स्पीड और एफिशेंसी को सामने रिक्ति इस डिजाइन होई है जैसा कि हैसकल है एक फंक्शनल प्रोग्रेमिंग और पाइथान है तो इन में सेफटी मेयर्स का तो बहुत अच्छे तरीके से खयाल अठा गया लेकिन उन सेफटी मेयर्स की वज़ा से ना पर ये आपको लो लेवल का लेस केंट्रोल दे रही होते है अप ये इनकी साथ इनकी प्रो था और साथ एक कौन भी था इन प्रो एंड क्नत को बैलस करना के लिए फिर रस्ट सांने आई जिसने ना सरफ यह के जएदा केंट्रोल दिया जिसरह के C और C++ ले दिया होती है बलके साथ-साथ Haskell और Python की तरह more safety भी दी ठीक है और यह safety किस-किस किसम की थी नंबर एक तो यह है कि इसको कोई runtime required नहीं होता तो यह near to binary code compile करके आपको handover करती है प्रोगैम का जो output होती है जो यह नहीं होगा कि अब आपको किसी जगा प्रेस्ट का प्रोगैम चलाना है तो उसके लिए आपको rust का कोई runtime install करना पड़े जिसना java में jre install करने पड़ती है फिर memory के हवाले से इंतहाई safe programming होती है इसकी और यह data race जो कि हम आगे जाके शाहिए देखें उसके मसाइल से भी आजाद है ठीकी rust की language वे इसके डिजाइन में ही उन्होंने दोनों languages के cons को खतम करने और प्रोस को adopt करने का target लेकर जो इसके rust के designer से वो चले और उन्होंने इसको successfully achieve भी किया अब इसमें एक बड़ा एहम किरदार ownership के concept का था जिसने इसकी memory safety को वाके safe बनाने में एहम किरदार अदा किया तो अभी हम दिखेंगे कि ownership का concept क्या है stack क्या होते है ownership के rules क्या है heap क्या है और heap के उपर string का जो type बनती है data के type बनती है वो किस तरह से काम कर रही होती है then फिर memory allocation किस तरह से होती है और at the end हम दिखेंगे कि ownership functions के उपर कैसे apply हो रही होती है जो हम functional programming कर रहे होते है हमारा program different तरह के functions में divide होता है तो वहां पर जो ownership का concept है वो कैसे implement होता है यह चीजे एक बार जो हम सीख जाएंगे जैसे हम जब गाड़ी चलाना सीखते है तो शुरू में हमें सोच सोच के gears change करना पड़ते हैं अगर हमारी automatic गाड़ी नहीं है मैं सोचना पड़ते है okay fine, मेरी speed इतनी होगी है तो मैं second gear में चला जाएंगे, मैं मजीद थूड़ा सा fast हो यह हो तो third gear में चला जाएंगे फ़र्थ में चला जाएंगे, फ़र्थ में चला जाएंगे और अगर मेरी speed कम हो रही है यह मैं कहीं रोक रहा हूँ तो वापस gear change करूँ तो इम सोच सोच के कर रहे हैं तो फिर हमारी यह जो conscious calculation है वो खतम हो जाती है फिर हमारा दमाग खुद भूखुद as per the environment and as per the requirement of the car engine automatically वही काम जो हम पहले consciously कर रहे होते थे वो subconsciously जो हो जाता है कि हम दिखते है कि कितनी speed है और हमें कि square में होना चाहिए और हम उस square में गाड़ी को convert कर जाते हैं इसी तरह से हमें यह concept initially समझने की इसलिए जरूरत है कि हमें जब हम हम code design करने बैठे हैं तो उस वाकित हमारी किसी गल्पी की वज़ा से में error ना हैं यह नहोंगे किसी जगह हम variable की ownership transfer कर चुके हैं और हम उस variable को use करने की कुशच कर रहे हूं तो इन चीजों का consciously idea लेना इस chapter 4 में जरूरी है gradually जब हम programming करते रहेंगे आगे जाके तो फिर यह चीजें हमारे subconscious पे बाढ़ जाएंगे इसी तरह से जिसरा जब हम used हो जाते हैं तो हमारे as per the requirement gear की जो हमारी requirement होती है वह हम उसी तरह से change कर लेंगे इसी तरह से इंचाला जब हम आगे जाके इन concept को भी हम समझ लेंगे इचे तरीके से और आगे जाके हम programming कर रहे होंगे तो हम बात कर रहे हैं जो प्रोग्राम में हम variables बनाते हैं उनके हवाले से जो memory allocate होती है वह कौन-कौन से होती है तो रिस्ट के हवाले से data जो भी आपका program के अंदर होता है वह दो तरह की memory में save हो रहा होता है number एक तो है stack और दूसरी है heap तो भी हम आगे one by one इन दोनों का जाहिजा लेंगे कि stack और heap क्या बला होती है और क्यों होती है और कहां पर क्या use करें तो फाइदा है और कहां पर क्या use ना करें तो फाइदा है ठीक है अब stack और heap दूनों ही memory के अंदर अपना code के हवाले से data save करना है उसकी allocation की हवाले से control का नाम है और दोनों जो हमरा program चलता है तो उस वकत अमल पहरा होना शुरू होते हैं जो हम प्रोगाम को run करते हैं अपने cargo run की एकमार लिख्या तो at that time stack और heap दोनों memory में create होते हैं यह दो तरह की type होते है बैसिकली memory तो वही रहती है तो अब एक computer के अंदर रगी भी है लेकिर उसके अंदर जब organization of the data हमारे हो रही होती है नब वह थोड़ी सी stack में अलग तरीके से होती है और heap में अलग तरीके से होती है वह अलग अलग तरीका कार क्या है उनको हम आगे देखते हैं सबसे पहले स्टेट स्टेट जो है ना वह एक बड़ा अच्छा सा और बातरतीब और नजमोजब का मुझारा करने वाला और बड़ा वैल और्गनाइस के जब करना एक memory का structure है इसमें क्या होता है कि जब आपको values आना शुरू होती है किसी program में आप variables बनाना शुरू करते हैं तो variable एक दूसरे के उपर या जो memory के अंदर जो आप data save कर रहे होते हैं वो एक दूसरे के ऊपर store होना शुरू होता है बिलकुल एक कतार में होता यह कि आपका program है वो memory के अंदर एक area reserve कर लेते हैं कि अब पहला variable यह पहला data उसमें कहीं store करते हैं तो वो one number position पे जाकर वो save हो जाता है इसके बाद जो next data आ रहा होता है memory में वो second number position पे आ जाता है उसके बाद 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10th, onward चलता रहता है तो जिससरा से आपके program की data requirement बनती जाती है वो एक दूसरे के ऊपर stack के अंदर आके save होना शुरू हो जाता है और जिस वकित यह memory से wash होते हैं सबसे पहले जो सबसे उपर value होगी लाई कि इस तस्वीर में अगर हम example ने तो जो आठ नमबर डेट है सबसे पहले wash out हो का memory से देन पर 7th, 6th, 7th, 5th, 4th, 3th, 2nd, sorry, end में 1 इसको लाइफो लास्ट इन 1st out से भी पहचाना जाता है इस system को हर वो system जिसमें जो चीज सबसे आखर में जो आ रही है और सबसे पहले निकलती है वो कहलाती है LIFO यह अगर आपने data structures में अगर subject पढ़ावा हो अगर को IT से related रोग है यह आपे data structure में हम यह LIFO and FIFO किसम की Qs बनाते होते हैं इसी तरह हमारी आम जो दुनिया होती है उसमें भी बहुत से system LIFO पे और बहुत से system FIFO पे चल रहा होते है LIFO होता है last in first out कि जो चीज सबसे आखर में गई है और सबसे पहले बाहर निकलेगी और FIFO होता है first in first out जो सबसे पहले है वो सबसे पहले process होगी जिसना अगर हम किसी जिगा पर Qatar बनाते हैं आप Metro bus में सवार होने लगे हैं वहां पर Qatar बना रहे हैं या कोई ticket booth है उसके बाहर आप लो Qatar बना के खड़े हैं जिसना आप पाकिसान का भी मैच होने लगा है तो अगर आप मैच में स्टेडियम में इंटर होने के लिए जा रहे हैं और एक लाइन लगी भी है क्या होगा मैं जो वैन पहले के खड़ा होगा वह सबसे पहले उसको प्रोसेस में गजांगे सबसे पहले स्कीरे लाइन में अंडर होने दिया जाएका जो सबसे आखर में आके घड़ा हुआ है उसकी बार Pacifico System लेकिन स्टैक फाइफो पे नहीं लाइफो पे काम करता है लास्ट एंफस्ट आउट है जो अच्छे सबसे आखर में आई है वो सबसे पहले प्रोससर होगी इसकी रियल लाइफ एक्जेंपल में एक स्टैक फ्लेट आप ले सकते हैं घर में भी मुमनी होता है कि जो खाने पी में जो प्लेट्स होती है अगर आप वो धोएं तो धो के नॉर्मली उनको उल्टा रखा जाता है एक जूसरे के उपर उल्टा रखने की वज़ागी होती है अआप उल्टा रखें अब वक जाएंगे अगर आप उनको सीधा रख देंगे तो जोड़े बहुत कत्रे पानी की रह जाते हैं गर आपनी को खुश्क ने किया तो उसके अंदर जमा हो जाएंगे वह पानी जो है नॉर्मली किया जाता है कि उनको उल्टा करके रख दिया उल्टा करने से होता है कि आज़ को पानी उनके अंदर तो इसका पेंदा सा होता है वो भी उल्टा करने के बते हिए उलीचे कर जाते है तो चली है उल्टा रख़ें सीधा रखें पर अगर आप इसी लॉग बुफे डिनर वगैरा में जाएं तो वहां पे जो नोने plates होती है वो इस तरह के box में रखी होती हैं गोड़ा को आकलाए घेर साफी होती है तो इसमें क्या होता है कि आप plates इसके उपर तर्तीब से रिखते चला जाते हैं ठीक है और एक पूरा धेर सा बन जाता है आपने हैं जो सबसे पहले प्लेट रख़ी होगी और फिरसके पर पर फिरसके ओपर करके आपने 20 प्लेटे एक अठी रखे रखे. तो सबसे उपर वली प्लेट उठालेगा कैसी दिनाट वैघ Anandam आप जब बंदा आएगा ना। सबसे पहले निचे वाली प्लेट निकालाज सबसे उपर लगए JOSH तो उपड़े लेगा उनजवी प्लेट गर जाएंगे तो यह होता है लास्ट इन फर्स्ट आउट सेस्टम तो यह जो हमारी टेक्निकल टर्मिनॉलोजिस हैं उसमें जब आप किसी स्टैक में डालते हैं या जिसरे हम प्लेटे में कितार हैं उसमें हम एक और प्लेट उसके उपर रख रहे हैं आपके पास 15 प्लेट फड़ी थे पांच प्लेट आपने और धोली दो के बाब वो यूस होने के लिए रिडियो होगी तो अब आप आपके उनको एड करना चाहरे हैं जब क्या करेंगे उन 5 प्लेट को उसकतार में सबसे उपर रख देंगे तो जब आप किसी प्लेट को उसकतार में सबसे उपर रखेंगे या अगर हम कंप्यूटर के प्रोगैम के जरफ जाएं तो जब आप उस प्रोगैम के अंदर स्टैट में मेमरी में कोई डेटा एड करवाएंगे उस प्रोसेस को कहते हैं पुशिंग तू दा स्टैक इसी स्टैक में डेटा पुश करना अगर आप में से कुछ लोग रिवॉलवर्स रिवॉलवर्स पिस्टल के या गुंस के लमजे वगरा के शोकीन है तो पता होगा कि उसके नीचे वो जो मेंग्जीन डाल रहा होता है में गोलिया डालते हैं तो क्या करते हैं कि हम सबसे अब ही मेंक्जीne आप इलकुल खाली पड़ा हुआ है तो हम उस में गोली पुश करेंगे तो वह मेंग्जीne में आ जाएगी फिर अम उसके उपर जब दूसरी गोली पुश करेंगे तो पहले वाली थूड़ी सी रीचे चली जाएगी, नीचे हो जाएगी और यह जो हमने 2nd नबर पर गोली डाली है, वो सबसे उपर आजएगी. फिर एक और हम गोली उपर डालेंगे, फिर एक और गोली उपर डालेंगे, तो होगा ही, जो सबसे पहले गोली डाली थी ना, वो सबसे नीचे पहुंच चुकी है, यानिके मैगजीन है, उसमें सबसे पहले गोली डाली थी वो सबसे नीचे पहुंच चुकी है, यानिके मैग जस्वे नंबर पे वो सबसे उपर आ रही होगी फिर आप उस मैजजीन को अपने पिस्टल में इंसर्ट करेंगे इंसर्ट करने के बाद जब आप ट्रैगर दबाएंगे तो दस नंबर गोली जो सबसे उपर थी ना वो सबसे पहले चैंबर से होकर फायर होगी अब वो जो नौई जो सेकंड नौई जो थी जो सेकंड लास्ट टाइम पे डली थी गोली वो अब सबसे उपर आ जाएगा अगले बज़ जो फायर करें तो वो गोली फायर होगी जो second last में डली थी सबसे पहले जस्वी नंबर गोली जो सबसे last में डली थी वो फायर होई फिर नौवे नंबर पर जो डली थी वो फायर होई फिर होते होते तो सबसे पहले डली थी वो सबसे आखर में फायर होगी और आपका मैगजिन खाली हो जाएगा स्टैक में मजीद चीज एड़ करना कहलाता है पुश और स्टैक में से चीज को निकालना यूज करने के लिए उसको कहते हैं पॉप ठीक है तो यह जो हमारी प्रोगैमिंगी टर्मिनी आपकाता है इसके अंदर ऑपनरे भी स्टैक की बात टरेंगे पॉप करते हैं ठीक है अच्छा स्टैग जो है न वह एक बड़ी और्गनाइस्ट मेंबरी स्ट्रक्चर है और अगर हम हीप और स्टैग को कंपेर करें तो स्टैग रेलेटेबली फास्टर है हीप से चैए इसपीषैन्ट है और जायदा और्गनाइस्ट है और इसकी एक रिक्वार्मेंट है यह दोनों यह जो बते हैना हम ने कहीं अच्छा स्टैग को पूरा करने के लिए इसकी खास रिक्वार्मेंट है कि स्टैग के उपर जो भी डेता सेफ कर रहे हों उसका size पहले से तो चाहिए कि क्या size होगा दूसरा को size fix होना चाहिए, variable ही होना चाहिए, वो run time पे change ना हो ठीक अगर आप कहने 8 bit का data है तो 8 bit गई हो, पहले से आपको बता होगे, 8 bit का data होगा हमारे score up हो गया ठीक है और वो end तक 8 bit ही रहे आपके सामने आ रही है इसमें पुश और पॉप को पिक्टोरियल फॉर्म में डिस्क्राइब किया गया मजीद आपकी अंडर्स्टेंडिंग के लिए फॉर्मल हमरे पास एक स्टैक है इसके अंदर चार चीजें पड़ी है ए बी सी और डी जब हम इसमें कोई पुश करना चाहेंगे हम चाहरे हैं कि हम एक को इस स्टैक में डाल दे तो अब जैसा कि मैंने पूप कहा कि वह आपरेशन कहलाता है पुश अब हम यह नहीं कहेंगे क एक स्टैक में पुश कर दो तो देखें यहां पर यह ए था कि इस ए को हमने स्टैक में पुश किया तो हमारे पास जो रिजल्टंग्स जो आया वह यह था ठीक है तो देखें इसके विफ़ेशन कि ऊपर इससे उपड़ा रहा है ठीक है तो इस तरह से हमारे पास यह देखें यह अब e push होकर stack के top पे आ गया stack में से कोई operation निकालना जो है वो कहलाता है pop करना अब हमारे पास जो resulting stack बना था वो यह था अब इसमें A, B, C, D, E यह values पड़ी है अब चुक्के यह stack है तो हम यह नहीं कर सकते हैं हम इसमें से D निकालना है या C निकालना है या B निकालना है हम इसमें से तरजीब से निकालना है तो जब भी हम इस stack के उपर pop operation perform करेंगे तो सबसे उपर जो भी चीज की element पढ़ा होगा वो सबसे पहले remove हो जाएगा तो जो ही हम इस stack के उपर pop operation apply करेंगे तो क्या होगा कि यह जो E नाम जो सबसे उपर पढ़ा हुए यह सबसे पहले इस stack में से out हो जाएगा remove हो जाएगा अब हमारा जो resulting stack था वो यह रह गया ठीक है अब हम इसके उपर अगर दुबारा यही operation pop वाला perform करें तो अब जो सबसे उपर value है वो है D अब क्या होगा अब यह D pop हो जाएगा तो जब भी आप push operation करते हैं तो क्या होता है कि जो भी आप value डालते है element वो stack में सबसे उपर आके place हो जाता है और जब आप pop करते हैं तो जो भी सबसे उपर stack में value पड़ीवी होती है वो remove हो जाती है वो pop हो जाती है यह concept होता है push or pop का एक pictorial example है यहां पर तो भी मैं Linux में काम कर रहा हूं तो इस वकत यहां पर वो facility नहीं है अगर आप अपने पास जो आपके स्लाइड पे आएं और इसको shift F5 दबा के अगर अपने सामने as a powerpoint presentation लेकर आएं तो यह एक पॉपर animated form में यह एक GIF दिया हुए यह और push होगा तो 4 हो जाएगी देन फिर popping start होगी तो यह value one by one out होगी और आपको ग्राफिकल form में आपको यह push and pop operation की example मिल जाएगी इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा आपको यह जो हमारे portal पर यह जो rust वाली slides है यहां पर इस वाली slide पर आना पड़ेगा यह तकरीब 100 के करीब slide number होगा इसका ठीक है और यहां आके आप इसको shift f5 दबाएंगे पावर पॉइंट के इंदर रहते वह तो यह slide slide show में convert हो जाएगी और वहां पर आप इस animation को बहसानी देख पाएंगे ठीक है अब यह background पर काम कैसे करता है तो होता ही है कि जब भी कोई code किसी function को call करता है तो उस function से related जितने भी variables होते हैं या उनके pointers होते हैं वो जाके stack के उपर save हो जाते हैं देखेंगे न जब आपने program एक main function मनाया फिर main function के अंदर आपने कोई और function call कर लिया और उस function को कुछ या तो parameter आपने पास करवा दिया या उस function के अपने अंदर कोई values बन गहीं like variable आपने बना दी हम इसकी example मेरे ख्याल में हम live ही चाले जाते हैं सासा सोड़े से practical चीज़ें पर देख लेते हैं काफी देर से हम जबानी जबानी बातें कर रहे हैं तो बाद उकास जबानी जबानी बातें हैं इतने मज़े कि नहीं लगती हैं फोरा सा taste चेंज end sorry at i i32 is equal to 10 और इसके बाद हम करते हैं my function को call और इसके बाद हम कर लेते हैं println ठीक हमारा main function है और एक हम बना देते हैं my function और इसके इंदर हम let x ठीक है यह हमारा एक simple सार प्रोग्राम है इसमें हमने एक variable बनाया i इसके इंदर value डाल जी टैंक then my function बनाया है और फिर उसके बाद हमने my function को call किया तो एक इंड्रोल यहां पर आ जाएगा my function में यहां पर हमने एक variable बनाया बूल टाइप पर इसके दर हमने value डाल जी true उसको print करवाया प्रिंट करवाने के बाद यह function खतम हो गया खतम होने के बाद यह इस एक ली लाइन पर आ गया यहां पर हमने value of i को print करवा लिया वो तक हमारा program end हो गया सबसे पहले हम इसको compile करके चला के देखते है अब देखते हैं यहां पर हम वापस आते हैं अपने code में और अब मैं आपके सामने बना लेता हूँ एक टेड़ी मेड़ी सी heap ठीक है यह for example हमारे memory है computer की उसके अंदर ही जो हमने program बनाया है इसकी यह heap बन गई तो यू ही हम इस line में पहुँचेंगे न पहली वाली में तो क्या होगा कि इस heap में एक variable बन जाएगा इसका नाम होगा i मुक्षा का नाम है फिर्ण पर इसकी अंदर आप चिलb गाली और तो Metro 10 की binary value जो है न वो store हो जाएगी ठीक है और यह स्टैक में सबसे उपर होगा स्टैक में सबसे उपर आ रहा होगा फिर इसके बाद हमने my function को call किया अब control जो है वो transfer हो जाएगा यहां पर ठीक है अब यहां पर इसकी पहली जो command execute होगी यह एक x नाम का variable बनाएगी जिसकी type होगी boolean और इसके दर value डाल देगी true इस heap में एक और data जाके save हो जाएगा जिसका नाम होगा x और इसके दर value save होगी true ठीक है फिर उसके बाद print होगी जिनके println वाली command से लेगी यह वाली और यह क्या करेगी यह x की value को print करवा देगी show करवा देगी उसके बाद यह वाला जो यहां पर पहुचेगा function अब खतम हो जाएगा जो ही यह function खतम होगा तो इस function की जो variable रहना वो सारे memory में से पॉप हो जाएगे इस function के अंदर सर्फ एक ही variable बना था जिसका नाम था x तो क्या होगा कि x जो है sorry x जो है वो memory में से washout हो जाएगा पॉप हो जाएगा ठीक हो गया उसके बाद जो control है वो यहां से वापस my function से अगली line इस जगा पर आ जाएगा यहां पर अब value print होगी i की और i की value यहां पर 10 आ रही है तो वो 10 print हो जाएगा print होने के बाद control आ जाएगा इस जगा पर यहां पर आके function खतम हो जाएगा अब जो ही यह function खतम होता है तो इस function से associated जो भी variable वगरा stack पे save हैं वो सारे memory में से pop हो जाएगा इस वकत हमारे पास memory में जो save था वो यह वाला portion था तो यह पॉप हो जाएगा ठीक है तो add the end जब यह program खतम होगा तो आपके पास वापस जो आपका stack है वो यह खाली रह जाएगा ठीक है और वैसे भी जवका program exit हो जाएगा तो add the end यह जो stack की reservation होई भी थी हमारे program की memory में से वो भी खतम हो जाएगी और memory बिल्कुल program की वो sorry computer की वो free हो जाएगी जवका program end हो जाएगा यह steps होते हैं आपके popping and pushing के कि सबसे पहले one by one जूंचू आपके functions या जूंचू आपकी values बनते जा रही है वो memory में stack में push हो रही होती है और then gradually जूंचू आपके functions या अपना area या scope होता है वो cover उचा चला जाता है तो वो memory में से pop हो जाते है ठीक है यहां तक कोई सवाल है तो आप लोग पूछ लें कि अभी तक हमने stack को थोड़ा सा review किया है कि stack कैसे काम कर रहा होता है और उसमें push और pop कैसे होता है तो यहां तक अगर कोई सवाल है तो आप पूछ लें वरना फिर हम heap पे जाएंगे अगर कोई question नहीं है तो यहां मैं ले रहा हूँ एक 5 minute की break तो यहीं से स्टार्ट लेंगे और heap को discuss करेंगे ठीक है तो मिलते हैं एक छोटी सी break के बाद तस बच के 45 minute पे आपको निया link वहीं पे हमारे group के उपर मिल जाएगा वहां से आप इस meeting को दुभारा join कर पाएंगे और दिन join करके हम तरह heap को भी हहां से onward discuss करेंगे